हेलो फेन स्वागत है हमारे यूटूब चनल लक्ष 24 वाई से मन दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि एस्टेट परिक्षा इसमें कोई चोड़ी नहीं हुआ कटवा इसमें कोई दानजली नहीं हुआ है जबकि स्टुड्यान्ड द्वार्व यह बूला गया था कि आपका। आप एक्जाम्पल में हम बता देते हैं कि कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर साइंस पेपर जो 50 नमर के था उसमें पैडलोजी से एक भी कुछ्चन नहीं था जब कि सीलेबस में बोला गया था कि पैडलोजी से कुछ्चन आएगा तो आउट अप सीलेबस था बट बोर्ड को पता नहीं 4-5 मेहने क्या कर रहे था जब केंसिल अप करना था तो उसी टाइम में करते जब 4-5 मेहने बीत गया सब कुछ हो गया है एंसर किया गया है पेपर चेक हो गया है सब कुछ हो गया है तो आप केंसिल कर रहे है तो यह बोर प्रचेंड के साथ धोगाधरी हो रहा है उसके जो विश्वास से उसको आप तोड़ रहा है तो दोस्तों यह जो है विग्यापती है जो बोड दौरा जारी किया गया ऑफिशल विग्यापती है तो इसमें चीज लिखा गया है कि 28 तारीक पेपर वन पेपर टू को कैंसल कर द दौरा तो नोटिफिकिसन आएगा और परिक्षा सुल्क नहीं लगए अना ही आपको अवेधन करने की जरूरत है तो दोस्तों यह रहात है बट यह लिग्जाम केंसिल नहीं होना चाहिए था इससे काफी पढ़ने वाला है स्टूडियंट पे और टाइम भी पहुत प्रॉब्लम करने वाला है तो कुछ अब यारतियों के लिए फायदे मंद है बट जिनका एक्जाम अच्छा गया है उसके लिए बिल्कुल अच्छा ख़बर नहीं है यह बुरी ख़बर है उनके लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही और आपका जो भी राय है जो भी प्लीज कमेंट करें कमेंट सक्षन में और वीडियो के लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ अपने फैमली के साथ और आपका क्या ओपिनियन हों जरूर करें कमेंट करें ताकि हम लोग आगे का जो प्रोसेस है आगे अगे अगर कोट केस करना हो या कुछ भी करन झाल झाल